हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं Shabeena Anwar, welcome to my channel. आज हम होटल और रेस्टोरेंट में मिलने वाली matar paneer की सब्ज़ी को घर पर बनाएंगे। जब आप इस matar paneer की रेसिपी को घर पर ट्राई करेंगे तो बाहर का खाना ही भूल जाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, इस डिलीशियस और बहुत ही टेस्टी matar paneer की रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने कढ़ाई में दो चम्मच तेल को गरम कर लिया है। अब इसमें हमें डाल देना है चार प्याज, इसे हमने रफली काट लिया है, और छः हरी मिर्चें, इसे भी हम इसमें डाल देंगे। प्याज और मिर्च को हम एक मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। इसे हम चलाते हुए फ्राई करेंगे जिससे इस प्याज के पेटल्स खुल जाएं। अब इसमें डाल देना है पाँच टमाटर रफली कट किए हुए। अब इसे हम मिक्स कर लेते हैं। अब हमें डाल देना है पंद्रह से बीस कली लहसुन की और थोड़ा सा अदरक। अब इसे हमें मिक्स कर लेना है। वन फोर टीस्पून नमक भी डाल देंगे। अब इसे हमें कर देना है मिक्स। फ्लेम को मीडियम रखेंगे और इसे अब हम कवर कर देंगे और कवर करके पाँच से सात मिनट तक पका लेंगे। इसे हम बीच में एक बार चेक कर लिए हैं। अब इसे हम फिर से कवर कर देंगे और पाँच मिनट तक मीडियम फ्लेम पर और पका लेंगे। पाँच मिनट हो गया है। अब इसे हम खोलकर चेक कर लेते हैं। ये देखिए, टमाटर बिल्कुल गल गया है। हमें टमाटर और प्याज को इतना ही गला लेना है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब ये ठंडा हो जाए तो इसका हमें पेस्ट बना लेना है, जिसका इस्तेमाल हम बाद में करेंगे। अब हम paneer को फ्राई कर लेंगे। इसके लिए हमने एक छोटा चम्मच तेल लिया है। तेल के साथ हमने एक छोटा चम्मच butter ले लिया है। butter में फ्राई करने से paneer का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अगर आपके पास butter नहीं है तो तेल में ही फ्राई कर लें। butter मेल्ट हो गई है। अब इसमें हमें डाल देना है paneer. इसे हमने छोटे-छोटे पीसेस में काट लिया है। paneer को हम हल्का गुलाबी होने तक फ्राई कर लेंगे दोनों साइड से। मीडियम फ्लेम पर हमने paneer को दोनों साइड से हल्का गुलाबी होने तक फ्राई कर लिया है। हमें इसे बस इतना ही फ्राई करना है। paneer फ्राई होकर तैयार है। अब इसे हम बाहर निकाल लेते हैं। फ्राई करने के बाद हमने paneer को पानी में डाल के रखा है। ऐसा करने से paneer हमारा हार्ड नहीं होता है। एक कप तेल को हमने गरम कर लिया है। अब इसमें हम डाल देंगे कुछ खड़े गरम मसाले, पाँच लौंग, दो तेज़पत्ता, एक सूखी लाल मिर्च, एक छोटा चम्मच जीरा। कुछ सेकंड के लिए इसे हमें पका लेना है। अब हम डालेंगे कुछ पाउडर मसाले। सभी मसाले स्क्रीन पर हैं, कौन से मसाले और कितने डालने हैं ये आप देख लीजिए। मसालों को हम दो से तीन मिनट के लिए तेल में फ्राई कर लेंगे। दो से तीन मिनट में मसाले हमारे फ्राई हो गए हैं। अब इसमें हम डाल देंगे जो हमने प्याज और टमाटर का पेस्ट बनाया था। अब इसे हम मसालों के साथ मिक्स कर लेंगे और दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पर इसे हम भून लेंगे। मसालों को भूनते हुए दो से तीन मिनट तक हो गया है। अब इसे हम कवर करके पकाएंगे। कवर करने के बाद इसे हम मीडियम फ्लेम पर पाँच मिनट तक पकाएंगे।
मीडियम फ्लेम पर मसालों को पकते हुए पाँच मिनट हो गए हैं। अब इसे हम चेक कर लेते हैं। ये देखिए, तेल सरफेस पे आ गया है, मसाले हमारे बहुत ही अच्छे से भुन गए हैं। अब हम फ्लेम को हाई कर लेंगे और हाई फ्लेम पर इसे दो से तीन मिनट तक चलाते हुए भून लेंगे। अब इसमें हम डाल रहे हैं हरा मटर। ये हमने ढाई सौ ग्राम लिया है। हमने फ्रोज़न मटर का इस्तेमाल किया है। आप ताज़े मटर भी ले सकते हैं। मटर के साथ भी हम मसालों को एक से दो मिनट तक भून लेंगे हाई फ्लेम पर। मटर हमारे भुन गए हैं मसालों के साथ। अब इसका टेस्ट बढ़ाने के लिए इसमें हमें डाल देना है दो चम्मच दूध के ऊपर जमी हुई मलाई। आप चाहें तो अमूल मलाई का भी इस्तेमाल कर लें। मलाई डालने से paneer का टेस्ट दोगुना हो जाता है। अब हम मलाई को चलाते हुए मिक्स कर लेंगे और इसे दो से तीन मिनट तक भून लेंगे, जब तक मलाई का चिकनाहट बाहर नहीं आ जाता, ऑयल सरफेस पे नहीं आ जाता। मसाले भुन गए हैं, तेल सरफेस पे आ गया है। अब इसमें हम डाल रहे हैं थोड़ा पानी। ये हमने मिक्सर जार को धो लिया था, वही पानी डाल दिया है। इसे हम कवर कर देंगे और चार से पाँच मिनट तक पका लेंगे, जब तक मटर हमारे गल नहीं जाते। मसालों को पकते हुए चार से पाँच मिनट हो गए हैं। ये देखिए तेल सरफेस पे आ गया है। अब इसे हम एक बार मिक्स कर लेते हैं। ग्रेवी बहुत थिक है, इसमें हम डाल रहे हैं पानी। अभी हमने आधा कप पानी डाला है। अब इसे हम मिक्स कर लेते हैं। अभी भी मुझे ये थिक लग रही है। अब आधा कप पानी हम और डाल देते हैं। टोटल हमने एक कप पानी का इस्तेमाल किया है। आप अपने हिसाब से पानी का इस्तेमाल करें। पानी डालने के बाद इसे हम मिक्स करते हुए दो मिनट तक पका लेते हैं, जब तक ग्रेवी में उबाल नहीं आ जाता। अब इसमें हमें ऐड कर देना है फ्राई की हुई paneer. अब paneer को हमें मसालों के साथ मिक्स कर लेना है। अब इसमें डाल दें एक छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर और इसी के साथ इसमें हम डाल देंगे कटी हुई हरी धनिया। इसे हम मिक्स कर लेंगे। अब इसे हम कवर करके दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे, जिससे कि तेल अच्छे से सरफेस पे आ जाए। इसे पकते हुए दो से तीन मिनट हो गए हैं। अब इसे हम चेक कर लेते हैं। ये देखिए तेल सरफेस पे आ गया है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे। अब हम आपको इसकी ग्रेवी दिखाते हैं। ये देखिए कितनी लाजवाब सी हमारी matar paneer की सब्ज़ी बनकर तैयार हुई है। अब इसे हम गर्मा गर्म सर्व कर लेते हैं। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही डिलीशियस matar paneer बनकर तैयार हुई है। ये रेसिपी देखने में जितनी डिलीशियस लग रही है, उससे कहीं ज़्यादा ये खाने में लगेगी आपको। इसे आप मेरे बताए हुए तरीके से एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा।
अब इसे हम हरी धनिया से गार्निश कर लेते हैं। फ्रेंड्स, एक बार इस रेसिपी को आप ट्राई कीजिएगा और अपना फीडबैक हमें ज़रूर दीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, हमारे channel kitchen with Shabeena Anwar को सब्सक्राइब करिएगा, इस रेसिपी को अपनी फैमिली और फ्रेंड में शेयर कीजिएगा। ऐसी ही टेस्टी और डिलीशियस रेसिपी के लिए हमारे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह हाफिज़।